अरर्या पुलिस ने रानी गंज डकैती कांड का उद्भेदन कर दिया है। इस मामले में लूट के सामान के साथ 6 अपराधियों को गिरफतार किया गया है। वह तलब है कि 17 सुतंबर को रानी गंज के काला बलवा गाउं में अपराधियों ने मक्का व्यवसाई के घर पर धा रानी गंज स्थाना शेत्र में रिंकु नायक जो काला बलुवा के रहने वाले हैं उनके घर में 10-12 नकाफोस अपरात कर्मी घर में घुसके क्रिटकेती के खटना को न्याम दिया जिया जिसमें वादी के द्वारा 55100 रुपे स्वोना चांदी की जवरात और मोबाईल जी सबाता व Şimdi्गंज में 95 काः जर्ज किया गया और ढ्न टकाल अनुशनधान पर आरप दिया गया में इस को तकनीकी अनुशनधान के अधार पे पुद्भेदन किया गया है तक्निकिन उस नदान के अधार पे इसमें सनलीप छो अपराद कर्मियों को गिरफदार किया गया है गिरफदार अभ्यूपतित के स्विकारोपती बयान और निशानदीही के अधार पर खांग में लूटा गया चांदी के सभी जिवरार इस्टील के बरतन वादी का जमीन का केवाला जो उसके बैक में था जो चला गया था रस्वीद वगरा लूटा गया मुबाइल लूटे गए कपड़े जो बिल पृपकेस में कपड़े थे वगरा वगरा वरामद हुआ और तीन हजार रुपे भी वरामद हुआ जिसे चप किय गरफ्तार अव्यूक्त है मुहंबद जाकिर यह रानीगैं इंसाना के रहने वाले हैं काला बलुए कहीं रहने वाले हैं प्रकास परिहारी हवाच mamas Knowledge करने वाले उधा सुमन कुमार पासवाण जो बर मुतरा भरगामा करने वाले email मनोस साह जो छ्क्लिव परविजन्ज के रहने वाले हैं और गुपाल मंडल जो खमकोला परविजन्ज के रहने वाले हैं इसमें लेडीज पर्स जिसमें चांदी की दो चैन एक अंगुत्री दो जोड़ी पायल वादी का जमीं का किवाला अधार काड वगरा ते तीन हजार रुपए तीन फिट और त्यूपा दो मोटा बास का डंडा जो घटना में दरवाजा तोड़ने वगरा के लिए प्रीवक पिया गया था वह भी बरामत किया गिया है जो रूठे के कपड़े थे जिसमें कई तरह के कपड़े थे वह सब भरामत किया गया है काला रंग का एक नकाब जो बूद प बहुत जल्ब और बहुत तेजी से कांट को धेजिक किया है। उन सभी को प्रुस्क्रिक करें।